प्रदेश में पिछले 24 घंटों से हो रही बारिश आफ़त बनकर बरस रही है बारिश से जहां कई जगहों पर यातायात अवरुद हो गया है तो वहीं कई जगह भूस्खलन की कारण जन जीवन अस्थ व्यस्थ हो गया है मंडी जला की सदर विधान सबक्षेतर की मांथला पंचायत में अवैद रूप से की गई डंपिंग के कारण बारिश का पानी लोगों की घरों में गुस गया है तो वहीं लोगों की खेथ प्राजीन जलस्तरोथ वो पंचायत का सामुदायक भवन भी मलबी की चपेट में आ गया है मांथला पंचायत के उप्रधान प्रेम सिंग ने बताये किन दिनो मंडी कोटली एनेच का कारे चला हुआ है और एक नीजी संस्थान की कहने पर एनेच आई ने उनकी पंचायत पर डंपिंग साइट बना दी उन्होंने जला उपायुक्त मंडी अरिंदम चौधरी से जल्द ही समस्या को हल करने की गौहार लगाई है और लोगों को हुए नुकसान का मुआवजा देने की भी मांग की गई है तर लोगों की गई है मैं उप्रधान ग्राम पुझायत मांथला बेरी पर पंचायत में जाग्रिती वालों ने एन आचाइज वालों से अवैज रूप से डंपिंग करवाई जब पंचायत को इसकी जानकारे मिली तब हमने प्रभावी रूप से वण विभाग नंचाय वालों कों को पुलवाया और डंपिन रखवाई तो था इसकी जानकारी पंचायद के माध्यम से उपएकुत महदय को भी दे दी गई कि तन्तु इसका कोई समधान नहीं निकला अग अब अभी हाल ही में बरसात पहली बरसात में सामधाइक भवन सड़क लोगों के खेट पीने के पानी बा बहुत ही नुपसान होगा दन्यावाद जादा वर्षों से आपके विश्वास पात्र रहे हैं और नाते रहे हैं भरोसे की मुस्क्राहट पांच लाग से भी ज्यादा हे माचली चेहरों पे उनके बनाए आभुष्णों की शुदता के लिए सही कीमत के लिए सोने के आभुष्णों की वापसी पर कोई भी कटोती ना करने के लिए हीरो के जवारातों पर पांच प्रतिशक अधिक दिनागी की गैरंटी के लिए और तो और पांच सेंट तक के हीरे अगर गिर भी जाए तो उन्हें बिल्कुल मुफ्ट पदलने के ल सारे हिमाचल में और कहीं इतनी सुविधाएं एक छट के नीचे कहा मिली इनका 5000 स्क्वेर पुट से भी बड़ा शांदार शोरू स्वयम ही आपको अवंत्रत करता है एक लंबे रिष्टे की शुरुवात करने और उस रिष्टे को जीवन भर कायम रखने के लिए हमारे हिम माचल की सुन्दरता जो देश के लाखों लोगों को खीच लाती है अपनी ओर फिर आप कहीं और क्यों जाए जब आपके पास है आपके अपने परमाचोंदस